हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग स्वस्थ और मस्त हैं। दोस्तों, क्या आपको पता है कि हमारे इंडिया के कौन-कौन से स्टेट्स माइका के लीडिंग प्रोड्यूसर हैं? एंड क्या आपको पता है कि ये जो माइनिंग होती है और ये जो माइनर्स हमारी लाइफ को इतनी कंफर्टेबल बनाते हैं, माइनिंग का उनके हेल्थ पे, यानी माइनिंग का माइनर्स के हेल्थ पे और एनवायरनमेंट पे क्या बैड इंपैक्ट्स पड़ता है? आज हम इन्हीं सब टॉपिक्स को डिस्कस करने वाले हैं, तो आइए शुरू करते हैं। तो हमारा आज का टॉपिक है non metallic minerals. दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग ऑलरेडी प्रीवियस Video में पढ़ चुके हैं क्लासिफिकेशन ऑफ minerals. जो minerals होते हैं मेजरली वो आप लोग जानते हैं मेटेलिक minerals होते हैं, non metallic minerals होते हैं। और मेटेलिक minerals में हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है फेरस minerals होते हैं, नॉन फेरस minerals होते हैं, राइट। और उसके बाद प्रीशियस मेटल तो गोल्ड, प्लेटिनम वगैरह हम लोग जानते हैं, ज़्यादा डिटेल में है नहीं उसमें, इसलिए हम लोगों ने उसे पढ़ा नहीं, एग्जाम में भी नहीं आएगा। तो बेसिकली आज हम लोग non metallic minerals के बारे में पढ़ने वाले पढ़ने वाले हैं। Non metallic minerals हमारा, राइट। सो दोस्तों देखिए, जो non metallic minerals होते हैं उनकी सबसे बड़ी प्रॉपर्टी होती है कि उसमें नॉन मेटेलिक यानी उसमें मेटल नहीं होता है, राइट। Non metallic minerals में मेटल नहीं होता है। और non metallic minerals में जो सबसे महत्वपूर्ण है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है हमारा माइका, राइट। तो आज हम लोग माइका और rock minerals के बारे में डिटेल से पढ़ने वाले हैं। दोस्तों ये जो हमारा टॉपिक है आज का, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे वन मार्कर क्वेश्चन आ सकता है रीजनिंग एंड असर्शन के फॉर्म में, टू मार्कर भी आ सकता है, थ्री मार्कर भी आ सकता है। इसके अलावा major mica producing जो स्टेट्स हैं और उन स्टेट्स में कौन कौन सी जगह हैं, जैसे राजस्थान का अजमेर हो गया, इनको प्लॉट करना भी हम लोग सीखेंगे। इसलिए आप पेन पेपर लेके बैठे रहिए और खूब ध्यान से सुनिए। ऐसी ऐसी ट्रिक्स शेयर करूंगा कि आपको न केवल आसानी से चीजें समझ में आएंगी बल्कि एट द सेम टाइम आपको याद भी हो जाएंगी। शर्त यही रहेगी कि आप ध्यान से Video को सुनिए और देखिए। चलिए, non metallic minerals में सबसे पहले हम लोग पढ़ने में, जैसे कि हम लोगों ने बातचीत करी, माइका की बात करी। माइका एक गुड इंसुलेटर है, राइट। अब चूंकि ये नॉन मेटेलिक मिनरल है, मेटेलिक मिनरल की क्या प्रॉपर्टी होती है थोड़ा सा हम लोग रिकैप करते हैं। जो मेटेलिक मिनरल होता है वो good conductor of heat and electricity होता है, बट जो नॉन मेटल्स होते हैं जैसे माइका, ये good insulator, mica is an excellent insulator of electricity है। ये बेसिकली हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी दोनों का बहुत ही अच्छा इंसुलेटर है। इसकी वजह से ये इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा यूज होता है। और हम लोग टॉपिक पढ़ते जाएंगे और साथ ही साथ ये भी डिस्कस करने जाएंगे कि इस पे किस टॉपिक पे किस तरह का क्वेश्चन बन सकता है। तो आइए इसी बात से हम लोग शुरू करते हैं। तो पहला पॉइंट है हमारा Mica is a mineral made up of a series, ध्यान दीजिए आप लोग, अ सीरीज ऑफ प्लेट्स और लीव्स, जैसा कि इस इमेज में आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए माइका के बहुत ही थिन शीट्स होती है, बहुत ही पतली पतली शीट्स होती है। आई होप आप लोगों को विजिबल हो रहा होगा। देखिए बहुत ही पतली पतली शीट्स होती है, राइट। तो ये हो गया a mineral made up of a series of plates और मिनरल, प्लेट्स और लीव्स हो गया। ध्यान दीजिए कीवर्ड्स पे, इसलिए मैं जितने भी कीवर्ड्स होते हैं उसको अंडरलाइन कर देता हूं। Mica splits easily into thin sheets, right. ये इतनी थिन होती है कि 1000 शीट्स, कुछ आपकी एनसीईआरटी में दिया भी है कि 1000 शीट्स अगर आप एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक रखें तो 1000 शीट्स आ जाएगी कुछ ही सेंटीमीटर्स में। यानी आप अंदाजा लगा सकते हैं ये कि कितनी पतली होती होगी। ये पतला होने के साथ ही साथ, जैसे मैंने पहले भी बोला, ये very good insulator of electricity and heat दोनों है, राइट। अब देखिए हम देखते हैं कि ये जो हमारा माइका है, माइका किन किन कलर्स में पाया जाता है। माइका के कलर्स को याद करने के लिए हम लोग बी बी जी की हेल्प लेंगे। ये वो वाली बीबीजी आप लोग समझ रहे होंगे, बीबीजी वाइब्स की मैं बात कर रहा हूं। चलो वाइब्स की बात कर लेते हैं थोड़ा सा। ये देखिए, ये एक ट्रिक है जिससे आप लोगों को माइका के सारे कलर्स लर्न हो जाएंगे। ये है B B G red and yellow, और बाद में हम रखेंगे क्लियर। अब देखिए इसे कैसे हम समझते हैं। देखिए आप लोगों ने अपने घर में देखा होगा जब आप लोगों की मम्मा नाराज होती हैं, राइट, यहाँ पे बीबीजी का मतलब क्या हो गया, वाइब्स हो गया, राइट। और जब मदर्स नाराज होती हैं, लाल पीली होती हैं गुस्से से, तो हस्बैंड्स को पता चल जाता है कि आज मेरी बैंड बजने वाली है, राइट। क्योंकि ये जब बीबीजी जब बीबीजी रेड एंड येलो होती हैं, यानी गुस्से से लाल पीली होती हैं, तो ये क्लियर साइन होता है हस्बैंड्स के लिए कि अब मुंह बंद रखना है, नहीं तो हस्बैंड की बैंड बज जाएगी, राइट। ये तो मजाक था। आइए इसमें देखते हैं हम लर्निंग कैसे करेंगे कि माइका किन किन कलर्स में पाया जाता है। देखिए B stands for brown, B stands for black, right. आप लोग चाहें तो यहां पे दे, देख भी सकते हैं माइका किन किन कलर्स में मिलता है। ये क्लियर हो सकता है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट कलर मिल सकता है हमें, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट भी हो सकता है, ब्लैक भी हो सकता है, ग्रीन भी हो सकता है, रेड भी हो सकता है, येलो भी हो सकता है और ब्राउन भी हो सकता है, राइट। तो इसको हम लोग लर्न करेंगे B B G red and yellow clear, right. तो ये जो हमारा B B G red and yellow plus clear है, हम लोग देखा ब्लैक हो गया, ब्राउन हो गया, ग्रीन हो गया, रेड एंड येलो आप लोग जानते ही हैं, है ना, और ये क्लियर। तो माइका इतने कलर्स में पाया जा सकता है।
Thanks to all the mummies, I hope कोई बुरा नहीं मानेगी। चलिए कलर्स हो गया। अब हम देखेंगे properties of mica and mica के क्या क्या यूजेस हैं। बेसिकली माइका की फोर प्रॉपर्टीज हैं, इस पे क्वेश्चन भी आ सकता है, टू मार्कर आ सकता है, टू मार्कर कि माइका की कौन कौन सी प्रॉपर्टीज हैं। तो माइका की प्रॉपर्टीज क्या हैं? ये एक्सेलेंट डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ रखता है, एक्सेलेंट डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ रखता है, लो पावर लॉस होती है, इंसुलेटिंग प्रॉपर्टीज बहुत अच्छी हैं, जैसे मैंने ऑलरेडी बोला कि माइका के हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी की इंसुलेटिंग कैपेसिटी बहुत अच्छी है और रेजिस्टेंस टू हाई वोल्टेज भी है। ये चार प्रॉपर्टीज हैं माइका के, आप लोग याद रखिए। आइए समझते हैं इसका मतलब होता क्या है। माइका क्या है, आप लोग ध्यान रखिए, इस पे टू मार्कर क्वेश्चन बन सकता है। Properties of mica. So mica is an an excellent dielectric strength रखता है। इसका मतलब क्या होता है कि कितने भी हाई वोल्टेज की करंट आए, देखिए आप, अब ये देखिए ये कलर करंट है, यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे माइका की शीट लगी है और ये हमारा अप्लायंस हो गया, कोई भी अप्लायंस मान लीजिए, कोई भी अप्लायंस हो गया। तो जब हाई वोल्टेज की करंट यहाँ पे आएगी तो माइका इसको पास ऑन होने ही नहीं देगा, जो करंट का फ्लो होगा यहीं पे रोक लेगा, राइट। और करंट को बिल्कुल भी कंज्यूम नहीं करेगा। इसकी वजह से क्या हुआ, लो पावर लॉस होता है। तो आप लोगों ने I hope ये दोनों पॉइंट समझ लिया। बेसिकली फिर die excellent dielectric strength का मतलब ही यही होता है कि जो हाई वोल्टेज ऑफ पावर होगा उसको वो अदर साइड पर जाने ही नहीं देगा। माइका की शीट जैसे आपने देखा ये इलेक्ट्रिक करंट है, यहीं पे रोक लेगा, अदर साइड पे जाने नहीं देगा और पावर को बिल्कुल भी, पावर की बिल्कुल भी लीकेज भी नहीं होने देगा। तो ये दोनों पॉइंट्स हो गए हमारे, excellent dielectric strength and low power loss. और ये वाला आप लोग जानते हैं इंसुलेटिंग प्रॉपर्टीज है ना, और ये रेजिस्टेंस टू हाई वोल्टेज, ये भी अपने आप क्लियर हो गया। तो ये माइका की चार प्रॉपर्टीज होती हैं, आप लोग इसे याद रखिए। अगला इट्स यूजेस, माइका के यूजेस क्या कहां कहां पे होते हैं। Mica is one of the most indispensable minerals, यानी माइका के बिना आपके घर में अवन होगा, आपके घर में माइक्रोवेव होगा, उसमें माइका का यूज होता है, राइट। क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रिसिटी एंड हीट, बेसिकली यहां माइक्रोवेव एंड अवन में हीट का गुड इंसुलेटर होने की वजह से इसलिए माइक्रोवेव और अवन, अवन में इसका यूज हो रहा है। Mica is one of the most indispensable minerals used in, ध्यान दीजिए क्वेश्चन आ सकता है कि electrical and electronics, electric and electronic industry में माइका को, why is mica indispensable for electronic and electric industry. तो यही चारों प्रॉपर्टीज आप लोग लिख सकते हैं। Now will move to the next slide. देखिए नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग ये पढ़ने वाले हैं कि माइका कहाँ कहाँ मिलता है, और माइका पे बेस्ड क्वेश्चन भी आएगा क्योंकि हमारे एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि आ, किन किन स्टेट्स में माइका मिलता है और उन पर्टिकुलर स्टेट्स में कौन कौन से प्लेसेस हैं। तो हम हम लोगों ने जैसे वीडियो के शुरू में प्रॉमिस किया था कि माइका कहाँ कहाँ मिलता है और इन स्टेट्स उन स्टेट्स में जिन स्टेट्स में मिलता है उन स्टेट्स में किन किन प्लेसेस में मिलता है, उन प्लेसेस को प्लॉट करना भी हम लोग सीखेंगे। आइए देखते हैं। हम लोग अभी माइका की प्रॉपर्टी पढ़ ली, अब हम लोग पढ़ेंगे कि माइका किन किन स्टेट्स में मिलता है। पहला, mica deposits are found in the northern edge of the Chota Nagpur plateau. देखो ये छोटा नागपुर प्लेटू ना आप लोगों का कभी भी पीछा नहीं छोड़ेगा जब तक आप लोग geography पढ़ेंगे। तो थोड़ा सा एक छोटी सी जानकारी लेते हैं कि जो हमारा छोटा नागपुर प्लेटू है ये एक्चुअली किन किन स्टेट्स तक फैला हुआ है। आइए इसे देखते हैं। जो हमारा छोटा नागपुर प्लेटू है किन किन स्टेट्स तक फैला हुआ है। तो इसके लिए थोड़ा सा, हाँ ऐसे ही देख सकते हैं। देखिए छोटा नागपुर प्लेटू कहाँ कहाँ फैला हुआ है। देखिए छोटा नागपुर प्लेटू फैला हुआ है, ये हमारा हो गया बिहार में है, छत्तीसगढ़ में है, वेस्ट बंगाल में है। देखिए ये बिहार हो गया, ये झारखंड हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, ये हमारा छत्तीसगढ़ हो गया, ये उड़ीसा। तो इन चारों, इन पांचों स्टेट्स में कौन कौन से स्टेट हो गए? बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा। इन पांचों स्टेट्स में छोटा नागपुर प्लेटू फैला हुआ है, राइट। आइए समझते हैं। तो क्या कर रहे हैं कि mica deposits are found in the in the northern edge of the Chota Nagpur. Chota Nagpur के नॉर्दर्न एज, यानी नॉर्दर्न एज इधर पड़ेगा बिहार साइड पे। उसके बाद और कहां पाया जाता है? पहला ये हो गया, अभी लर्न करेंगे हम लोग। दूसरा लर्निंग की ट्रिक अभी हम मैं शेयर करूंगा आप लोगों से। दूसरा कहां मिलता है? कोडरमा, गया, हजारीबाग। देखिए तीन स्टेट्स हैं। ये जो गया है वो तो बिहार में है, बट कोडरमा और हजारीबाग अब झारखंड में आ चुके हैं, राइट। उसके बाद राजस्थान में अजमेर बहुत फेमस है, जहां पे अजमेर और आसपास का एरिया। उसके बाद नेल्लौर, नेल्लौर कहां है? आंध्र प्रदेश में, राइट। सो बेसिकली माइका कहां कहां पाया जाता है? माइका का लीडिंग प्रोड्यूसर नंबर वन स्टेट कौन सा है? आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के नेल्लौर में, नेल्लौर को भी प्लॉट करना हमें सीखना है, अभी देखते हैं। तो कौन कौन से मेजर स्टेट्स हो गए माइका प्रोड्यूसिंग, कौन कौन से मेजर स्टेट्स हो गए? नंबर वन है आंध्र प्रदेश, नंबर टू पे है राजस्थान, नंबर थ्री पे है झारखंड, नंबर फोर पे है बिहार। तो इसको कैसे याद करेंगे? इसको याद करने की एक बहुत ही धांसू, बहुत ही मजेदार ट्रिक दे रहा हूं आप लोगों को, हंसी भी आएगी। अदरवाइज किसी भी स्टेट, किसी भी स्टेट के स्टूडेंट अदरवाइज नहीं लेंगे। इसको थोड़ा सा फनी बनाने के लिए और थोड़ा सा इजी बनाने के लिए आप लोगों के लिए मैंने ये ट्रिक बनाई हुई है। तो mica, major mica producing states कौन कौन से हैं उसको लर्न करने की सबसे आसान ट्रिक है, आसान ट्रिक है, मैंने ये बनाया है, ध्यान दीजिए आप लोग।
Andha Raja, Andha Raja went to, Andha Raja went to, Andha Raja went to Jharkhand and Bihar. लो आपको major mica producing states के नाम लर्न हो गए। Andha Raja went to Jharkhand and Bihar. Andhra means Andhra Pradesh, right? Andhra means Andhra Pradesh. देखिए आंध्रा में इसमें केवल केवल आर ही तो लगाना है, लगा दीजिए यार, तो आंध्रा हो जाएगा। अंधा राजा, राजा मीन्स राजस्थान। याद रखिए लीडिंग प्रोड्यूसर नंबर वन पे कौन है? आंध्र प्रदेश है, नंबर टू पे राजस्थान है, नंबर थ्री पे झारखंड है और नंबर फोर पे बिहार है, राइट। तो Andha Raja went to Jharkhand and Bihar, easily learn हो गया, ठीक है, ये चार हो गया। अब अब इसको देखते हैं, राजस्थान में कौन सी जगह है? राजस्थान में अजमेर, अजमेर शरीफ आप लोगों को याद ही है, उसमें कौन से बताना। आंध्र प्रदेश में नेल्लौर। अच्छा, अब सवाल आता है कि आंध्र प्रदेश में नेल्लौर कहां पड़ता है, और याद रखिएगा हजारीबाग और कोडरमा, हजारीबाग और कोडरमा कहां पड़ते हैं? हमारे झारखंड में। और गया कहां पड़ता है? बिहार में। तो आइए देखते हैं इसे, इसे अच्छे से समझते हैं। इसके लिए थोड़ा सा पहले एक बार क्लीन करना पड़ेगा और थोड़ा सा इसे जूम इन करते हैं। ये देखिए, पहले आप लोगों को यहाँ समझा दूं। देखिए सबसे पहले आप लोग ये समझिए, देखिए ये बिहार का मैप है, बिहार में गया, क्योंकि गया बिहार में, देखो गया, देखिए पहले आप लोग जानते हैं पहले बिहार और झारखंड एक ही थे। देखिए ये गया है और गया के ठीक नीचे देखिए कोडरमा है और हजारीबाग। बेसिकली ये देखिए एक ही लाइन में आ रहे हैं, राइट। गया है, कोडरमा है और हजारीबाग है। चलिए इसे क्लीन करके मैं आपको समझाता हूं कैसे। देखिए अब हम आते हैं इंडिया के मैप, क्योंकि स्टेट के मैप पे तो हम हमें फिल करना नहीं होगा, हमें फिल तो इंडिया के मैप पे करना होगा ना। तो आइए समझते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा इसे हम जूम करते हैं ताकि आप लोग समझ सकें। बस इतने हम समझते हैं। देखिए पेन ले लिया। देखिए हम लोगों ने क्या समझा, बिहार में गया में बिहार में गया है और झारखंड में कोडरमा और कोडरमा और कौन सी जगह है, हजारीबाग। देखिए तो ये जो ये देखिए वेस्ट बंगाल है हमारा, ये देखिए जो वेस्ट बंगाल है, राइट। वेस्ट बंगाल का ये जो निकला हुआ हिस्सा देखिए ट्रायंगल जैसा दिख रहा है, वेस्ट बंगाल का ये जो निकला हुआ हिस्सा है, राइट, वेस्ट बंगाल का ये जो निकला हुआ हिस्सा है, इसी के ठीक ऊपर, इसी के ठीक ऊपर बड़ा सा सर्कल बना दिए, करीब थ्री मिलीमीटर का सर्कल, थ्री मिलीमीटर के रेडियस का सर्कल बना दो। ये हो गया आपका हजारीबाग, राइट, ये हो गया आपका हजारीबाग। और हजारीबाग के ठीक ऊपर, हजारीबाग के ठीक ऊपर ही हो गया अपना कोडरमा, जैसा कि मैंने मैप पे दिखाया था। एक बार फिर से चलते हैं उस पर देख लेते हैं ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो। देखिए ये रहा अपना हजारीबाग, ये देखिए ये वेस्ट बंगाल का हिस्सा है। वेस्ट बंगाल का जो हिस्सा झारखंड की, झारखंड में देखिए एक तरफ लग रहा है जैसे कि झारखंड में घुस गया है <laughs> वेस्ट बंगाल का हिस्सा। तो देखिए इसे हजारीबाग और कोडरमा, हजारीबाग और कोडरमा लगा हुआ है, राइट। और हजारीबाग और कोडरमा के ठीक ऊपर देखिए गया लगा हुआ है, है ना। तो इस इस तरीके से हम लोग समझ सकते हैं। आइए प्लॉट करते हैं।
तो जूम इन ऑलरेडी है, तो फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूं, आप लोग ध्यान दीजिए प्लीज। तो हमारा हजारीबाग, ये ये जो वेस्ट वेस्ट बंगाल वाला जो हिस्सा, ये वाला हिस्सा देखिए जो झारखंड में घुसा हुआ सा दिख रहा है, इसी के ठीक ऊपर आप लोग बना दीजिए, थ्री मिलीमीटर का सर्कल बना दीजिए, अपना हजारीबाग हो जाएगा। और उसी के आसपास भी थ्री थ्री मिलीमीटर का बना दीजिए सर्कल, ये अपना कोडरमा हो जाएगा। और हाँ, झारखंड सॉरी बिहार में जो गया है ना, गया को प्लॉट करने का सबसे आसान तरीका, ये जो ये जो उठा हुआ हिस्सा दिख रहा है, ये जो उठा हुआ हिस्सा दिख रहा है हमारा, यानी झारखंड का जो हिस्सा बिहार में घुसा हुआ सा दिख रहा है, ठीक उसी के आसपास आप थ्री मिलीमीटर का सर्कल बना दिए, लीजिए हो गया गया। तो इस तरीके से हो गया अपना गया हो गया, हजारीबाग हो गया, और इसमें दिया नहीं है कोडरमा, लेकिन मैंने आपको बता दिया हजारीबाग के ठीक ऊपर ही कोडरमा हो गया, और मैंने आपको आप लोगों को मैप में दिखा भी दिया है, राइट। चलिए अब हम लोग दूस, दूसरा देखते हैं। अब हमारा क्या है, अजमेर, राजस्थान का अजमेर, राइट, राजस्थान का अजमेर। आप लोगों को राजस्थान में देखिए ये ये जो मध्य प्रदेश का एरिया है, ये जो मध्य प्रदेश का एरिया है, देखिए मध्य प्रदेश, यहाँ देखिए, यहाँ जो ये मध्य मध्य प्रदेश का ये हिस्सा राजस्थान में घुसा हुआ सा दिख रहा है, राइट। तो इसकी हम लोग मदद लेंगे, राइट। इस एरिया से आप सीधा, ये मैंने ऑलरेडी चेक किया हुआ है, जो बोर्ड के एग्जाम में आप लोगों को मैप मिलेगा या जो स्कूल में मैप मिलेगा, उससे <clears throat> one one centimetre and three millimetre, <clears throat> one centimetre इसी इसी पे स्केल रखिए और वन सेंटीमीटर और थ्री मिलीमीटर रख के आप बड़ा सा सर्कल बना दिए, ये हो गया आपका अजमेर। और ठीक है, ये हो गया आपका अजमेर। और उसके बाद फिर बारी आती है कि भाई ये जो बेवार है उसको कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल, स्केल रख करके वन सेंटीमीटर लेफ्ट हैंड चले आइए, यहाँ पे ऐसे स्केल रखिए जो 15 सेंटीमीटर वाली हो तो स्केल रखिए और वन सेंटीमीटर लेफ्ट चले आइए, ये होगा आपका बेवार। तो इस तरीके से हमारा अजमेर और बेवार दोनों हो गया। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है। कमेंट में आप जरूर बताएं कि आपको ये कैसा लगा या समझ में आया कि नहीं आया। अब उसके बाद हम लोग देखते हैं नेल्लौर। आइए, नेल्लौर को भी बहुत आसान सी ट्रिक है, थोड़ा सा इसको जूम करते हैं, पहले इसको थोड़ा सा जूम करते हैं। नेल्लौर, नेल्लौर आप लोग जानते हैं आंध्र प्रदेश में है, है ना। तो देखिए आपको बहुत ही अच्छी ट्रिक बताता हूँ, एक बार रुक जाइए, पहले मैं आप लोगों का आंध्र प्रदेश का मैप भी दिखा देता हूँ, तब आप लोगों को अच्छे से समझ में आए। देखिए आंध्र प्रदेश का मैप यहाँ पे है, <clears throat> ये देखिए, ये रहा हमारा बिहार झारखंड हो गया, ये रहा हमारा आंध्र प्रदेश, इधर भाग गया। ये देखिए आप लोग ध्यान से देखिए, ये रहा हमारा आंध्र प्रदेश का मैप है ये, ठीक है। आंध्र प्रदेश का ये वाला हिस्सा देखिए, आंध्र प्रदेश का ये वाला हिस्सा ध्यान दीजिए, आंध्र प्रदेश का ये वाला हिस्सा जो तमिलनाडु में घुसा हुआ है, ठीक है। ये चित्तूर है, ठीक है। चित्तूर से ठीक ऊपर वाला हिस्सा नेल्लोर, ये बिल्कुल बे ऑफ बंगाल के किनारे है, देख रहे हैं आप, ये वाला हिस्सा से ठीक ऊपर, ठीक ऊपर किनारे पे जाना है। आइए देखते हैं, बहुत ईजी है, ध्यान से समझिए।
आसानी से आ जाएगा। चलिए देखते हैं, ये रहा अपना इंडिया के मैप में चलते हैं। ये देखिए इंडिया के मैप आप आइए, नेल्लोर कहाँ मिलेगा, ये देखिए आंध्र प्रदेश का जो हिस्सा जो तमिलनाडु में आया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ तो चित चित्तौड़ कौन सा था, चित्तौड़ नहीं था, कुछ ऐसे था, बट नेल्लोर अपना ये रहा है ना। मतलब ये जो बॉर्डर है, बॉर्डर से आप एट मिलीमीटर ऊपर आ जाइए और किनारे पे ही थ्री मिलीमीटर या फोर मिलीमीटर का सर्कल बना दीजिए, उसमें सारा कवर हो जाता है। ट्रिक है, जहाँ पे बिल्कुल पोजीशन ना क्लियर ना हो, क्लियर ना हो मैप की प्लॉटिंग करते समय, वहाँ थ्री मिलीमीटर फोर मिलीमीटर का सर्कल बना दो। बहुत ज़्यादा भी मत बनाओ कि एग्जामिनर के लोग, टीचर के, स्कूल के टीचर के लोग कि आपसे बेवकूफ़ बना रहे हो, है ना, वो गलत बात हो जाएगी। Three maximum three centimetre, three centimetre नहीं, थ्री मिलीमीटर, थ्री या फोर मिलीमीटर का सर्कल बना दो। थ्री और फोर रेडी, थ्री और फोर मिलीमीटर के रेडियस का सर्कल बना दो, उसमें सब कवर हो जाता है। तो I hope आप लोगों को ये मैप की प्लॉटिंग, चाहे राजस्थान का अजमेर और बेवार हो, चाहे अपना बिहार का गया हो, और राजस्थान, सॉरी राजस्थान का रहा हूँ, झारखंड का अपना कोडरमा और हजारीबाग हो, और चाहे आंध्र प्रदेश का नेल्लोर हो, I hope आप लोगों को प्लॉटिंग में मदद मिली। प्लीज़ आप कमेंट में कमेंट करके बताएं कि प्लॉटिंग आपको कैसी लगी। हमें भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है यार कि बच्चों का फ़ायदा हो रहा है, तो आ, कमेंट करने में कंजूसी मत बरता करिए आप लोग, है ना। चलिए अब हम लोग मूव करते हैं। ये हमारा सारे बेल्ट हो गए, हमारे माइका प्रोड्यूसिंग सारे बेल्ट, सारे स्टेट्स हो गए, हमने अच्छे से समझ लिया। और हमने जो फनी सी ट्रिक बनाई थी कि mad Raja went to Jharkhand and Bihar, किसी को अदरवाइज लेने की जरूरत नहीं है। I love all of my students from all the states of India, after all we all are Indian, right. चलिए नाउ एक चीज आप लोग देख लीजिए, जो माइका है ये बड़ी सैड पिक्चर है। ये माइका में देखिए, चूंकि अब थोड़ा सा ये पिछड़े हुए स्टेट्स हैं, चाहे अपना राजस्थान हो, चाहे झारखंड हो, चाहे बिहार हो, चाहे आंध्र प्रदेश हो, देखिए बच्चे भी काम करते हैं। अब ये जो ये जो माइंस हैं, ये देखिए, ये जो ये जो चमकीला चमकीला एरिया दिख रहा है ना, देखिए बीच में ये ये भी एरिया दिख रहा है, लेकिन ये तो ठीक है, तो सॉइल वगैरह हो गई। ये देखिए ये एरिया, ये अपना माइका है, है ना। देखिए ये एक पॉट में इन लोगों ने एक बर्तन में देखो यहाँ से उठाकर हाथ से बच्चे उठा रहे हैं, कितनी ही मतलब this is क्या बोलें, दिल पिघल जाता है, है ना। ये देखिए, ठीक है, ये माइका कलेक्ट कर रहे हैं बच्चे, ठीक है। चले now will move to the next slide, and next slide में हम लोग पढ़ने वाले हैं एक टॉपिक मैं ना आप लोगों को आ, पिछली वीडियो में कराना भूल गया था, और ये ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर क्वेश्चन बन सकता है। एक बार देखते हैं क्या है। Important factors affecting the economic affecting the economic viability of a reserve, यानी कोई भी रिजर्व है या कोई भी किसी भी मिनरल का रिजर्व है या किसी भी मिनरल का डिपॉजिट है, उस पर्टिकुलर मिनरल के डिपॉजिट को या रिजर्व को हम माइन में कब कन्वर्ट करेंगे, क्या कंडीशंस होनी चाहिए कि हम किसी डिपॉजिट को हम किसी डिपॉजिट को हम माइन में कन्वर्ट करें। तो उसके लिए तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, आइए देखते हैं कौन कौन से। पहला, The concentration of minerals in ore. मान लीजिए देखिए, ये देखिए, मान लीजिए कोई एक रॉक है, मान लीजिए I am very good at drawing, ये अपना सरफेस हो गया, ये रॉक हो गया। रॉक में जो ओर है केवल इतना ही है, राइट, यानी बहुत कम क्वांटिटी में है, तो उससे ज़्यादा तो हमारा इनपुट कॉस्ट आ जाएगा, लेबर लगेगी, मशीनरी लगेगी, इंजीनियर लगेंगे, टाइम लगेगा, पैसा लगेगा, है ना। तो सफिशिएंट क्वांटिटी होनी चाहिए। मान लीजिए कोई रॉक है और हमें इसका इतना मतलब 70-80% अगर मिल रहा है, 60% भी मिल रहा है, तो हम उसमें उस ओर को रॉक से निकालने की कोशिश करेंगे, राइट। तो पहला ये तो ये हो गया हमारा, है ना, कि पहला कंडीशन क्या हो गया, concentration of mineral in the ore, कि उस पर्टिकुलर रॉक में जो मिनरल का कॉन्सेंट और का और का बेसिकली जो कॉन्सेंट्रेशन है कितना है, क्योंकि ओर निकलेगा, ओर में से आपको पता है सैंड है, सॉइल है, सिल्ट है और अदर इंप्यूरिटीज हैं। तो और मान लो अगर 70% मिला है तो प्योर मिल रहा तो फिर घट करके 50% हो जाएगा, है ना। तो सफिशिएंट कॉन्सेंट्रेशन होना चाहिए। The the ease of extraction, अब मान लीजिए कि अगर अगर वो रॉक के सरफेस पे है तो ओपन पिट माइनिंग की हेल्प से हम ओपन पिट माइनिंग सस्ती पड़ती है, राइट। तो ओपन पिट माइनिंग से हम लोग रॉक के सरफेस से मिनरल को उठा लेंगे, थोड़े बहुत एक्सकवेशन करके, थोड़े बहुत डिगिंग करके, राइट। लेकिन what if अगर वो मिनरल अंडरग्राउंड है, डीप अंडरग्राउंड है, तो बहुत ज़्यादा खर्च आएगा। तो वे भी ये भी चीज़, ये भी पॉइंट ध्यान में दिया जाता है कि कितनी ईजिली, कितनी मिनिमम कॉस्ट पे हम उसको एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे। तीसरा, क्लोजनेस टू द मार्केट, तो वो जो पर्टिकुलर ओर है वो मार्केट से कितना दूर या नज़दीक है। अब इसीलिए आप लोग देखिए कि जो आयरन और स्टील इंडस्ट्री है वो कोल माइंस और आयरन ओर्स के आसपास ही पाई जाती है, क्योंकि कोल बहुत हैवी होता है, राइट। तो उसको लॉन्ग डिस्टेंस पे ले जाना थोड़ा सा इंप्रैक्टिकल हो जाता है, खर्चे बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसीलिए जितनी हम आप इंडिया के मैप पे देखिए, जितनी भी आयरन, मतलब मोस्टली मोस्टली आयरन और मोस्टली आयरन और स्टील इंडस्ट्रीज कोल माइंस के आस ही पास, coal mines and iron ores की माइंस जो है उसके आस ही पास स्टैब्लिश होती हैं। तो हम लोग ये तीन फैक्टर देखिए, अगर ये तीनों फैक्टर देखिए है, दस to meet the demand a choice has to be made between a number of possible options. तो क्वेश्चन इस पे बनेगा, देखो what are the important factors which affect the economic viability of a reserve. तो हमने ये तीन देख लिया, और उसके बाद हमने ये भी देखा अगर ये तीनों चीजें हमारे फेवर में हैं तभी क्या होगा, only then a mineral deposit और reserve will be turned into a mine, तभी हम वहां पे माइनिंग शुरू करेंगे, राइट। ये तीन पॉइंट कौन कौन से हम लोगों ने पढ़े, एक बार क्विक रिकैप करते हैं। पहला, सफिशिएंट कॉन्सेंट्रेशन होना चाहिए, ईज ऑफ एक्सट्रैक्शन एक्सट्रैक्शन होना चाहिए और क्लोजनेस टू द मार्केट होना चाहिए, राइट। अब जाहिर सी बात है आयरन ओर निकलेगा तो मार्केट में थोड़ी बिकेगा, आयरन ओर निकलेगा तो कहाँ जाएगा, आयरन ओर निकलेगा आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री के लिए जाएगा। कोल निकलेगा तो मार्केट में थोड़ी बिकेगा, कोल निकलेगा तो मतलब कोल और आयरन ओर के लिए मार्केट क्या हो गया, कोल एंड आयरन ओर के लिए मार्केट हो गया iron and steel industry, right. I hope आप लोग समझ पा रहे हैं। चलिए <clears throat> नेक्स्ट हमारा टॉपिक है <laughs> rock minerals, राइट। आइए फटाफट समझते हैं rock minerals का। जैसे हम लोग rock minerals में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, rock minerals कौन कौन से होते हैं आप लोगों को याद आ रहा है? हम लोगों ने पढ़ा था ना सेडिमेंट्री रॉक। सेडिमेंट्री रॉक में क्या क्या मिलता है हमें? सेडिमेंट्री रॉक में हमें लाइमस्टोन मिलता है, सैंडस्टोन मिलता है, मार्बल मिलता है। और सेडिमेंट्री रॉक्स कैसे बनती हैं लोग तो आप लोग जानते ही हैं, राइट, तो उस पर डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। और सेडिमेंट्री रॉक में आप लोग सेडिमेंट्री रॉक में minerals किस फॉर्म में पाया जाता है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, क्योंकि इग्नियस एंड मेटामॉर्फिक रॉक में minerals किस फॉर्म में अकर करता, अकर करता है, लोड्स एंड वेन्स के फॉर्म में। Now you will comment and tell me कि सेडिमेंट्री रॉक में minerals किस फॉर्म में मिलता है। चलिए देखते हैं। Limestone is found in association with rocks composed of, ध्यान दीजिए असर्शन एंड रीजनिंग में जरूर आ सकता है, calcium carbonates, calcium and magnesium carbonates, यानी जिस रॉक में, जिस रॉक में लाइमस्टोन मिलता है उसमें ये भी चीजें मौजूद होती हैं। कौन कौन सी? कैल्शियम कार्बोनेट या ओनली कैल्शियम कार्बोनेट बोलो या कैल्शियम बोल लो, एंड बेसिकली ये दो ही चीज की बात कर रहा है, calcium carbonate and magnesium carbonate के साथ साथ ही लाइमस्टोन भी मिलता है। यानी जिस रॉक में लाइमस्टोन मिलेगा वहां पे कैल्शियम कार्बोनेट या कैल्शियम और मैग्नीशियम कार्बोनेट भी मिलेगी। पहला। दूसरा, ये तो ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, it is found in sedimentary rocks for the of the most geological formations. हम लोग जानते हैं सेडिमेंट्री रॉक कैसे फॉर्म होती है। नाउ देखिए, limestone is the basic raw material for the cement industry, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान दीजिए, and essential for smelting iron ore. समझाता हूं, इन द ब्लास्ट फर्नेसेस। देखिए जो आयरन ओर होता है, पहले आयरन ओर, अब आयरन ओर है, आयरन ओर के साथ ढेर सारी इंप्यूरिटीज होती हैं, राइट, तो उसमें कुछ, कुछ केमिकल्स मिलाए जाते हैं, उसमें से एक है लाइमस्टोन, ताकि जो कचरा है उसे स्लग बोलते हैं। जब उसे बहुत हाई टेम्परेचर पे इसको मेल्ट किया जाता है, हम लोग क्या समझ रहे हैं, हम लोग समझ रहे हैं स्मेल्टिंग आयरन ओर क्या होता है। पहले आयरन ओर को बहुत हाई टेम्परेचर पे आ, उसे गर्म करते हैं, जब बहुत हाई टेम्परेचर तो उसी समय उसमें लाइमस्टोन भी मिला देते हैं, तो जो भी स्लग होता है, जो भी कचरा होता है, वो लिक्विड के फॉर्म में ही एक तरफ हो जाता है और आयरन ओर निकल आता है, समझ रहे हैं? तो उसमें भी लाइमस्टोन की, बेसिकली लाइमस्टोन की दो जरूर हमने देखा, एक तो सीमेंट इंडस्ट्री में, दूसरा स्मेल्टिंग आयरन ओर। स्मेल्टिंग मतलब क्या हुआ, जब आयरन ओर को हम प्यूरिफाई करेंगे, आयरन ओर से हम कचरा निकालेंगे, तो स्मेल्टिंग आयरन, पहला पहला सीमेंट इंडस्ट्री में, दूसरा स्मेल्टिंग आयरन ओर के लिए हमें लाइमस्टोन की जरूरत पड़ती है, राइट। तो इस पे क्या क्वेश्चन आ सकता है, इस पे क्वेश्चन नहीं आ सकता है कि लाइमस्टोन के क्या क्या यूजेज हैं और किस फॉर्म में फाउंड किया जाता है और ये किस किन तरह की रॉक्स में मिलता है। तो आप लोगों को देखिए कि जो अपना लाइमस्टोन होता है वो मैग्नीशियम कार्बोनेट और कैल्शियम कार्बोनेट के साथ पाया जाता है, अकेले नहीं पाया जाता, है ना जी। उसके बाद ये देख लीजिए, बहुत जरूरी है, ये देखिए 2018 का, ये 2018 का जो है फैक्ट एंड फिगर है, production of limestone showing the state wise share. तो सबसे बड़ा शेयर है इसमें लाइमस्टोन का, सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है हमारी कंट्री में राजस्थान। दूसरे नंबर पे है मध्य प्रदेश। एक्चुअली मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश दोनों का सेम है, थर्टीन परसेंट, थर्टीन परसेंट। किसी बच्चे की बुक में पुराना हो सकता है तो आप देख लीजिए, ये लेटेस्ट है 2018-19 का लेटेस्ट है, उसके बाद का है नहीं ना तो बुक में है ना तो इंटरनेट। बेसिकली अगर पूछेंगे भी तो आप तो आप बुक वाला ही लिखिए, क्योंकि बुक में जो है एनसीईआरटी की यही तो खासियत है CBSE BOARD की, एनसीईआरटी से बाहर वो क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो इसको भी अगर आपको अब तीसरा देखिए, पहला हो गया राजस्थान, दूसरा मध्य प्रदेश, तीसरा आंध्र प्रदेश हो गया, चौथा क्या है छत्तीसगढ़। इसको लर्न करने की बहुत ही अच्छी सी ट्रिक है। क्या ट्रिक है देखिए, देखते हैं हम लोग क्या लर्न करने जा रहे हैं। हम लोग लर्न करने जा रहे हैं major producing states of limestone, जिसमें टॉप पे क्या है हमारा राजस्थान है। अब देखो इसको हम लोग कैसे लर्न करें, इसको हम लोग लर्न करेंगे राजा मैड और अंधा होकर छत्तीसगढ़ पहुंचा। राजा, राजा मैड, राजा मैड और अंधा, राजा मैड और अंधा, अंधा मतलब आंध्रा हो गया, राजा मैड और अंधा, राजा मैड और अंधा होकर छत्तीसगढ़ हो गया। राजा मैड और अंधा होकर छत्तीसगढ़ पहुंचा। राजा मतलब राजस्थान, मैड मतलब मध्य प्रदेश, अंधा मतलब आंध्र प्रदेश, आंध्रा, राइट, एंड छत्तीसगढ़, राइट। इस तरीके से हम लोग इसे कर सकते हैं। आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए, ये लेटेस्ट फैक्ट्स एंड फिगर है, right. Now will move to the next slide. And जैसा कि हम लोगों ने वीडियो की शुरुआत में ही मैंने आप लोगों से पूछा था कि जो माइनिंग, जो माइनर्स हमारी लाइफ को इतनी कंफर्टेबल बनाते हैं, माइका, कॉपर, आयरन ओर, क्या हम इनके बिना अपनी ज़िंदगी को सोच सकते हैं? जिस घर में खड़े हैं आयरन की बार्स लगी हैं, मतलब ढेर सारे मेटल्स लगे हैं, ढेर सारे minerals लगे हैं। ये माइनर्स हमारी ज़िंदगी को इतनी आसान बनाते हैं, आप लोगों को पता है ये किन कंडीशंस में काम करते हैं। बड़ी हार्ट रेंचिंग कंडीशन होगी, अगर आप देखेंगे तो आप, आपकी आंखों से आंसू निकलने लगेंगे, इतनी हार्श कंडीशंस में काम करते हैं। एंड माइनर्स की हेल्थ पे तो माइनिंग से गलत असर पड़ता ही है, हमारा जो एनवायरनमेंट है वो भी पोल्यूटेड होता है। आइए एक बार देख लेते हैं, इस टॉपिक से थ्री मार्कर क्वेश्चन आ सकता है, है ना। आइए देखते हैं क्या क्या। सो hazards of mining, जो माइनिंग से जो डेंजर्स निकल रहे हैं, दो तरह के डेंजर निकल रहे हैं। एक ग्रुप में तो ये अपने माइनर्स आते हैं, आप देखिए इन माइनर्स को, और दूसरे, दूसरे ग्रुप में आता है अपना एनवायरनमेंट, यानी वाटर बॉडी हो गई या लैंड हो गया, राइट। एक बार पर देखिए, ये हिंदुस्तान टाइम्स का मैंने एक आर्टिकल उठाया था, farm land in Odisha Sambhal, Sambalpur dist-, Sambalpur district contaminated by breach in slurry pond. होता क्या है कि जैसे मान लीजिए कोई कोल माइन है, कोल माइन में कभी-कभी ना पानी डिगिंग करते हुए पानी आ जाता है, राइट। तो उस पानी को वो ये कभी-कभी क्या करते हैं, आसपास की रिवर में या वाटर बॉडी में डिस्चार्ज कर देते हैं पाइप के थ्रू, जनरेटर लगा करके, है ना।
पंपिंग सेट या जनरेटर लगा करके पानी खींच के पाइप्स के थ्रू बाहर कर देते हैं, जैसे कि यहाँ है ना, जैसे यहाँ कर। दूसरे केस में क्या होता है कि मान लीजिए कोई आसपास वाटर बॉडी नहीं है तो वो गड्ढा बनाते हैं बड़ा सा, उस गड्ढे में जितनी स्लरी होती है पंप से खींच करके डाल देते हैं। तो इस केस में क्या हुआ कि जो, जो वहां पे स्लरी को स्टोर करने के लिए जो पॉन्ड बनाया था वो पॉन्ड ओवरफ्लो हो गया और आसपास के जो खेत थे उनमें चला गया। तो जो फर्टाइल लैंड थी इनफर्टाइल हो गई, क्योंकि अजीब तरह के गैसेज होती हैं, ऐसे ऐसे केमिकल्स होते हैं जो लैंड की फर्टिलिटी को बैडली अफेक्ट करते हैं, है ना। आइए एक बार देखते हैं। तो बेसिकली चार पॉइंट है जो hazards of mining, इसमें टोटल चार पॉइंट है। दो पॉइंट है माइनर्स का कैसे नुकसान होता है, उनकी हेल्थ का कैसे नुकसान होता है, पल्मोनरी, पल्मोनरी डिजीजेस होती हैं और हमारा एनवायरनमेंट का। तो दो पॉइंट इन माइनर्स के नुकसान की है और दो पॉइंट हमारे एनवायरनमेंट के नुकसान की है। देख लेते हैं। The dust and noxious fumes, noxious मतलब poisonous fumes inhaled by miners make them vulnerable to pulmonary diseases. Pulmonary diseases क्या होती हैं? पल्मोनरी मतलब रिलेटेड टू लंग, बेसिकली उनके लंग्स एंड रेस्पिरेटरी सिस्टम में बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है इन माइनर्स के। दूसरा, the risk of collapsing mine roofs. कभी कभी क्या होता है, देखिए आप लोग, अब देखिए जो, जो अगर, अगर रॉक के ऊपर मिल गया तो ओपन पिट माइनिंग से काम चल गया, लेकिन होता क्या है मोस्टली कोल वगैरह, सपोज देखिए ये रहा हमारा, ये हो गया, ये हो गया हमारा सरफेस, अर्थ का सरफेस है, राइट। और कोल, एक सेकेंड मैं यहां बनाता हूं, आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे। देखिए कहानी कैसे होती है। ये मान लीजिए ये हमारा रॉक हो गया, राइट, और ये अंडरग्राउंड हो गया, राइट, ये अंडरग्राउंड हो गया। मान लीजिए अर्थ का सरफेस है, कोल जो है यहां मिल रहा है, कोल का डिपॉजिट जाहिर सी बात है नीचे, ऊपर तो होता नहीं। अब क्या हुआ, यह देखो इन्होंने अंडरग्राउंड विद शाफ्ट, अब देखिए इससे लेबरर्स नीचे उतरे, है ना, इससे लेबरर्स नीचे उतरे और इन्होंने ये देखिए अब यहाँ पे कोल माइन के पास ये पहुंच गए। <laughs> तो ये जो कोल माइन यहाँ पे कोल्स निकालते हैं, यहाँ देखिए ये कोल्स डिग आउट, कोल्स निकालते गए, कोल्स निकालते। अब देखो ये वाली जमीन ना खोखली हो गई, ये जमीन खोखली हो गई, राइट। ये तो मैंने छोटा डायग्राम बनाया है। मान लो कोल, उन्होंने कोल डिपॉजिट इतना बड़ा था, राइट, तो उन्होंने सारा कोला निकाला, तो ऊपर से ये अंदर से जमीन क्या हो गई, खोखली हुई। कभी कभी ये जमीन फिर क्या होती है, वो नीचे तो खोखली हो गई तो ये बैठ जाती है, इसे बोलते हैं, इसे क्या बोलते हैं, collapsing of, collapsing of mine roofs बोलते हैं, है ना। और कभी कभी क्या होता है, इनंडेशन होता है, जब वो लोग कोल माइंस में काम कर रहे होते हैं, आप लोग जानते हैं कभी कि कुछ कुछ प्लेसेस पे आप लोग जानते हैं जो ग्राउंड वाटर होता है काफी ऊपर होता है, जैसे राजस्थान ले लो, राजस्थान में ग्राउंड वाटर बहुत नीचे मिलेगा, बट कुछ कुछ ऐसे प्लेसेस होते हैं ग्राउंड वाटर, ग्राउंड वाटर बहुत कम गहराई में ही मिल जाता है, तो इनको थोड़ी पता है कि वहां पे वाटर है, एकाएक वाटर आ जाता है। तो ये लोग, अच्छा आप लोग जानते हैं अंदर तो वाईफाई भी नहीं काम करता है, मतलब क्या वॉकी टॉकी क्या बोलते हैं वो भी नहीं, उसका भी सिग्नल नहीं आता होगा मेरे ख्याल से, है ना। कभी कभी बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो बारिश का पानी घुस जाता है, तब उससे दिक्कत हो जाती है इन लोगों को, है ना।
तो क्या हो गया, इस इन पॉइंट को नोट करिए। एक तो पल्मोनरी डिजीजेज हो जाते हैं, दूसरा क्या होता है, कोलैप्सिंग ऑफ माइन रूफ्स हो जाता है, तीसरा इनंडेशन हो जाता है, चौथा फायर हो जाता है, कभी कभी आग लग जाती है कोल माइंस में। कोल माइन आप जाते हैं, कोल कंबस्टिबल होता है, तो जिस आयरन टूल से खुदाई कर रहे हैं कभी कभी चिंगारी उससे लग जाती है, और कभी कभी लेबरर्स, कभी कुछ पॉइजनस गैसेस होती हैं जो बहुत प्रोन होती हैं, बहुत जल्दी फायर कैच करता है, उसकी वजह से भी आग लग जाती है, है ना। तो बेसिकली माइनर्स को चार चीजें हो सकती हैं, कौन कौन सी, पल्मोनरी डिजीज हो सकती है, रूफ कोलैप्स हो सकती है, इनंडेशन हो सकता है और फायर। तो ये चार हो गया, एक दो तीन चार, इसको याद आप लोग याद रखें। अब देखिए एनवायरनमेंट को क्या क्या नुकसान हो रहा है। Water sources in the region, जहां पे कोल की माइनिंग हो रही है या कोई भी माइनिंग हो रही है, उसमें क्या होता है, water sources in the region get contaminated due to mining. बहुत ज्यादा डस्ट जनरेट होती है, बहुत ज्यादा डस्ट जनरेट होती है। एक तो डस्ट की वजह से, दूसरा जो स्लरी निकलती है जब माइनिंग करते हैं, तो जैसे मैंने अभी ये देखिए ये डिस्चार्ज हो रहा है स्लरी, ये जैसे आपने देखा स्लरी, अभी नेक्स्ट स्लाइड में आप लोगों को दिखाता हूँ, पढ़ लेते हैं फिर दिखाते हैं। तो क्या होता है, ये हो गया dumping of waste and slurry leads to degradation of क्या क्या, लैंड भी खराब होती है, सॉइल, इस केस में देखो सॉइल खराब हो गई, खेती soil, land soil and increase in stream and river, उस एरिया में जो स्ट्रीम है या रिवर है, जो भी वाटर बॉडी है, बैडली पॉल्यूटेड हो जाती है, राइट। अब हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में चलेंगे और कुछ पिक्चर्स हैं, आप लोग अगर इसमें नज़र मारें तो आप लोग देखेंगे। ये देखिए, जैसे हम लोगों ने पीछे कोल माइंस में देखिए आग लग जाती है, कोल माइंस में लोग अंदर गए, आग लग गई है। और देखिए कितना डस्ट, आप लोग जरा नजर मारें कितना डस्ट जनरेट हो रहा है यहाँ पे, जहाँ पे ये माइंस में वो लोग काम कर रहे हैं। और ये देखिए ये कोल माइन कोलैप्स ऐसे हो जाती है, अंदर से ही कोलैप्स हो जाती है। और ये देखिए कोल माइंस में कभी कभी इनंडेशन हो जाता है, बहुत ज़्यादा पानी भर जाता है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी ही एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Keep learning, keep growing, thank you so much.